अब हमारे पास एग्जाम्पल है, show that the function f x y is equal to this is differentiable at the origin. हमें इस फंक्शन को ओरिजिन पे डिफरेंशिएबल दिखाना है, जिसके लिए हम इस थ्योरम का यूज करेंगे कि अगर हमें किसी फंक्शन को किसी पॉइंट पर डिफरेंशिएबल दिखाना हो तो उसके लिए क्या दिखाना काफी है कि एफ एक्स कॉन्टिन्यूस है उस पॉइंट पर और एफ वाई एग्जिस्ट करता है उस पॉइंट पर, तो फंक्शन उस पॉइंट पर डिफरेंशिएबल हो जाएगा। तो ये दिखाने के लिए हम ये दोनों चीजें पूरी करके दिखा देंगे, ठीक है। सो, हमने सबसे पहले बताया एफ एक्स वाई क्या था, ठीक है। फिर हमने इसको एक्स के साथ पार्शियली डिफरेंशिएट किया और वाई को कांस्टेंट माना, डिफरेंशिएशन किया, यहाँ तक आ गया। और जब एक्स और वाई दोनों जीरो है, यहाँ पर इसका मतलब है एफ एक्स की वैल्यू किसी भी आर्बिट्रेरी पॉइंट एक्स वाई पर, और ओरिजिन पे अलग से निकालेंगे क्योंकि ओरिजिन पे यहाँ तो जीरो बाई जीरो फॉर्म बन जाएगी अगर हम जीरो जीरो पे निकालेंगे तो, इसलिए हम एफ एक्स को ओरिजिन पे लिमिट वाले तरीके से अलग से निकालेंगे, ठीक है। सो, इसका हमने फॉर्मूला लिखा, एफ ऑफ एच जीरो यहाँ से निकल जाएगा, एफ ऑफ जीरो जीरो हमें यहाँ पे क्वेश्चन में जीरो दे ही रखा है, ठीक है, और इसकी वैल्यू पुट की जीरो, इसकी भी zero, zero by something zero, और जीरो की लिमिट भी कितनी आ गई जीरो, ठीक है। ऐसे ही हमने एफ वाई निकाला ओरिजिन पे, वो भी कितना आया जीरो। नाउ अब हम एफ एक्स की कंटिन्यूटी देख रहे हैं ओरिजिन पे, तो उसके लिए हमने कंसीडर किया f x x y minus f x zero zero, इसको हमें एब्स नल से कम दिखाना है। फिर हमने वैल्यू पुट कर दी, एफ एक्स की वैल्यू तो ओरिजिन पे जीरो ही है तो बच गया ये, इसकी हमने ये वाली वैल्यू पुट कर दी। फिर हमने एक्स को पुट किया आर कोस थीटा और वाई को पुट किया आर साइन थीटा, सारे में ये चीज आ गई हमारे पास। फिर इसमें हमने फॉर्मूला लगा दिया mod of a plus b less than equal to mod of a plus mod of b, और फिर हमें पता है कि साइन थीटा का मोड हमेशा क्या होता है less than equal to one, cos theta का मोड भी हमेशा क्या होता है less than equal to one, ये भी less than equal to one, ये भी less than equal to one, ये भी और ये भी, टोटल मिला के क्या बचा mod of r less than equal to mod of r plus mod of r, मतलब कि टू मोड ऑफ are, जिसमें कि आर की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी सॉल्व करने पर x square plus y square का अंडर रूट, ठीक है। अगर ये एब्स नल से कम हो जाए तो ये भी किससे कम हो जाएगा एब्स नल से, तो ये हमने लिख दिया कि ये कम हो जाएगा एब्स नल से वेनेवर अगर ये कम हो जाए एब्स नल से, मतलब कि मोड ऑफ आर किससे कम हो जाए एब्स नल बाई टू से। मोड ऑफ आर की वैल्यू पुट कर दी और एब्स नल बाई टू को डेल्टा नाम दे दिया, ठीक है। और ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर प्लस वाई माइनस जीरो के स्क्वायर का अंडर रूट। अगर कम हो डेल्टा से तो दिस माइनस दिस कम हो जाएगा एब्स नल से, और यही हमारी कंटिन्यूटी की डेफिनेशन है। तो यहाँ से आ गया एफ एक्स is continuous at the origin. ठीक है, तो एफ एक्स तो क्या हो गया, कॉन्टिन्यूअस, और एफ वाई ओरिजिन पे एग्जिस्ट कर रहा है, ये तो यहीं से आ गया था कि एफ वाई की वैल्यू ओरिजिन पे कितनी आई थी, जीरो, तो ये एग्जिस्ट कर रहा था। ठीक है, सो एफ वाई ओरिजिन पे एग्जिस्ट कर रहा है और एफ एक्स जो है हमारा वो कॉन्टिन्यूअस है। तो इस थ्योरम की हमारी दोनों कंडीशंस फुलफिल हो गई। So this implies f is differentiable at the origin. Next example है, show by an example that function is differentiable at a point. F किसी पॉइंट पर डिफरेंशिएबल तो है, वेयर एज एफ एक्स और एफ वाई एग्जिस्ट तो करते हैं लेकिन कॉन्टिन्यूअस नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि इस थ्योरम का कन्वर्स होल्ड नहीं करता। मींस अगर फंक्शन डिफरेंशिएबल हो तो जरूरी नहीं है कि एफ एक्स कॉन्टिन्यूअस होगा। और ये हम यहाँ एग्जाम्पल से शो करेंगे कि फंक्शन डिफरेंशिएबल तो है लेकिन जो एफ एक्स है वो कॉन्टिन्यूअस नहीं है, एफ वाई भी कॉन्टिन्यूअस नहीं है। उसके लिए हमें एक एग्जाम्पल देना है। तो हमने ये एफ एक्स वाई डिफाइन किया, फिर हमने इसको एक्स के साथ डिफरेंशिएट किया वाई को कांस्टेंट मानते हुए, और इसको हमने वाई के साथ डिफरेंशिएट किया एक्स को कांस्टेंट मानते हुए। तो ये दोनों एग्जिस्ट करेंगे ओरिजिन पे। ठीक है, ये दोनों, क्योंकि ओरिजिन पर, ओरिजिन का मतलब है हमें निकालना है जीरो जीरो पर, और जब एक्स जीरो है, जब एक्स कोऑर्डिनेट जीरो हो गया तो एफ एक्स कितना आंसर दे रहा है, जीरो। ठीक है, तो एफ एक्स ओरिजिन पे जीरो आंसर दे रहा है, एफ वाई भी इसी तरह से जब वाई कोऑर्डिनेट जीरो हो तो एफ वाई भी जीरो जीरो पर कितना आंसर देगा, जीरो। तो एफ एक्स और एफ वाई दोनों एग्जिस्ट करते हैं ओरिजिन पे, इतना तो हो गया कि दोनों एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन हमें दिखाना है फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं होना चाहिए ओरिजिन पर, उसके अलावा एफ ओरिजिन पर डिफरेंशिएबल होना चाहिए। ठीक है, आगे है, लेकिन जब हम इनकी लिमिट निकालेंगे एफ एक्स की x y tends to zero zero, तो वो एग्जिस्ट नहीं करेगी। जब आप यहाँ पर लिमिट लगाओगे x y tends to zero zero तो इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। और अगर किसी फंक्शन की लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती, इसका मतलब वो फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं है। ठीक है, सो एफ एक्स और एफ वाई ओरिजिन पर कॉन्टिन्यूअस नहीं है जबकि वो दोनों ओरिजिन पे एग्जिस्ट कर रहे थे। अब हम प्रूफ करेंगे कि फंक्शन ओरिजिन पर डिफरेंशिएबल है। उसके लिए हमें क्या निकालना होता है, f of a plus h comma b plus k minus f of a b. A b की जगह यहाँ चल रहा है ओरिजिन, तो हमने वो लिख दिया। F of h comma k हो गया ये, और ये हो गया f of zero zero. F of h comma k यहाँ से निकल जाएगा और एफ ऑफ जीरो जीरो तो हमारा कितना था, जीरो। ठीक है, f of h comma k निकाल दिया। फिर यहाँ पर जो जीरो है इसको हम लिख सकते हैं h into zero plus k into zero, क्योंकि आना तो टोटल ये जीरो ही है। और इसको लिख दिया h into h sine one by h, इसको लिख दिया k into k sine one by k. ये जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है एफ एक्स जीरो जीरो को, ये हमने यहाँ निकाला ही था।
कि एफ एक्स की वैल्यू भी जीरो जीरो पे जीरो आई थी, एफ वाई की वैल्यू भी जीरो जीरो पर जीरो आई थी। तो पहले जीरो को लिख दिया एफ एक्स जीरो जीरो, दूसरे जीरो को लिख दिया F Y zero zero, H ऐसे का ऐसा, इसको नाम दे दिया फाई एच के, के ऐसे का ऐसा, इसको नाम दे दिया साई एच के, वेयर बता दिया फाई और साई किसको कहा है। और जब एच और के जीरो को जाएंगे तो फाई और साई भी किसको जाएंगे, जीरो को। इसकी हम लिमिट निकाल के देख सकते हैं, ठीक है। जब एच और के जीरो को जाएंगे तो ये पूरा भी किसको जाएगा, जीरो को, और ये पूरा भी किसको जाएगा, जीरो को, ठीक। सो पूरी कंडीशन जो डिफरेंशिएबिलिटी की थी वो हमारी कंप्लीट हो गई कि f of a plus h b plus k minus f of a b is equal to h f x plus k f y plus h into phi plus k into psi. So the function is differentiable at origin. जबकि एफ एक्स और एफ वाई डिसकॉन्टिन्यूस है, इसका मतलब इस थ्योरम का कन्वर्स होल्ड नहीं करता कि हो सकता है फंक्शन किसी पॉइंट पर डिफरेंशिएबल हो लेकिन एफ एक्स और एफ वाई उस पॉइंट पर क्या आ रहे हैं, कॉन्टिन्यूस नहीं आ रहे, ना एफ एक्स कॉन्टिन्यूस है ना ही एफ वाई कॉन्टिन्यूस है।